आज कोई घबराने के जरुरत नहीं है, आज मैं अपना भाशन, मेन जो भाशन है वो अधानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ मैं मनिपूर गया, हमारे प्रधान मंत्री नहीं गए, आज तक नहीं गए क्योंकि उनके लिए मनिपूर हिंदुस्तान नहीं है इदी राजनेती ने मनिपूर को नहीं, हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा हिंदुस्तान को कतल किया है, हिंदुस्तान का मौदर किया है आईटन नमबर ट्वंटी-फॉर, स्री राहूल गांदी जी क्यों झाल टांदी सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला पिछली बार जब मैं बोला तो शायद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुचाया क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि जो आपके सीनियर नेता है शायद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो वो जो उनको कश्ट हुआ को शोरिये कि धाणी, हमेशा अधानी पे अभी मिक शोरोती होँआ कह जो बोला है जो बीक शोरोती है झाले, हमेशा हुआ के वो कishट मैं मकler तो तो वो जो कश्ट हुआ उसका उसका असर शायद आप पे भी दोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ मगर मैंने सिर्फ सचाही रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र हैं आज आज आपको डनने की ज़रूद नहीं है आज जो मेरा भाशन है और आप आज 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 कोई घबराने की जरूद नहीं है आज मैं अपना भाशन में जो भाशन है वो अधानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ तो आप रिलाक्स कर सकते हैं आप शान्त रह सकते हैं क्योंकि मेरा भाशन आज दूसरी डिरेक्शन में जा रहा है रूमी ने कहा था रूमी ने कहा था जो शब्द रूमी ने कहा था जो शब्द दिल से आते हैं वो शब्द दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूं, मैं दिल से बोलना चाह रहा हूं, और मैं आज आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूँगा, मतलब एक दो एक दो गोले जरूर मारूँगा, मगर इतना नहीं मारूँगा, तो आप रिलाक्स कर सकते हैं, पिछले साल एक सो तीस दिन के लिए, मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया, अकेला अकेला नहीं, बहुत सारे लोगों के साथ, समुदर अधीर अधीर, समुदर, समुदर के समुदर के समुदर के टच से, प्लेज, प्लेज, ऐसे धमकाने का बाट के मत बोलों आपे, प्लेज, मैं, समुदर के टच से, कश्मीर के बरफीली पहाडी तक चला, नहीं, लदाक को मैंने नहीं छोड़ा, यात्रा अभी खतम नहीं हुई है, यात्रा जारी है, और जरूर लदाक आएंगे, गबराइए मत, बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा, यात्रा के दौरान, यात्रा के बाद, कि राहूल, तुम क्यों चल रहे हो, क्या, तुम्हारा लक्ष क्या है, गन्या कुमारी से, कन्या कुमारी से, कश्मीर तक क्यों जा रहे हो, और जब वो मुझसे पूछते थे, शुरुआत में मुझे, मेरे मुझसे जवाब नहीं निकलता, शायद मुझे ही नहीं मालूम था, कि मैंने ये यात्रा क्यों शुरू की, जब मैं, कन्या कुमारी से शुरू हुआ, मैं सोच रहा था, मैं, हिंदुस्तान को देखना चाता हूं, समझना चाता हूं, लोगों के बीच में जाना चाता हूं, मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं था, थोड़ी देर में, मुझे बात समझ आने लगी, जिस चीज से मुझे प्यार तर था, जिस चीज के लिए, मैं मनने को त्यार हूं, जिस चीज के लिए, मैं मोधी जी की जेलों में जाने को त्यार हूं, जिस चीज के लिए, मैंने दस साल हर रोज, गाली खाई, उस चीज को मैं समझना चाता था, ये है क्या, जिस ने, मेरे दिल को, जिस चीज ने मेरे दिल को, इतनी मजबूती से पकड़ रखा था, उस को मैं समझना चाता, शुरुआत में, जैसे मैंने शुरू किया, सालों से, मैं हर रोज, उस आठ-दस किलोमेटर दोड़ता हूँ, तो मेरे दिमाग में था, कि अगर मैं, दस किलोमेटर दोड सकता हूँ, तो पच्चीस किलोमेटर चलने का क्या मतलब, कोई बड़ी बात नहीं, कि मैंने सोचा था, आज मैं, उस भावना को देखूँ, तो वो अहंकार था, कि मैं ये कर सकता हूँ, ये कुछ नहीं है, तो मेरे दिल में, उस समय अहंकार था, मगर भारत अहंकार को एक गम मिटा देता है, एक सेकंड में मिटा देता है, तो हुआ क्या, दो तीन दिन में, मेरे घुटने में दर्द शुरूँ हो गया, पुरानी इंजरी थी, और, जबर्दस दर्द, हर रोज, मैं उठू, और मेरे घुटने में दर्द, हर कदम में दर्द, तो पहले दो तीन दिनों में, जो अंकार था, जो मतलब, बेड़िया जो निकला था, वो चीती बने था, एकदम, जो, जो हिंदुस्ताइन को अंकार से देखने निकला था, वो पूरा अंकार गायब हो गया, और, रोज, मैं डर डर के चलूँ, कि क्या मैं कल चल पाऊँगा, ये ये मेरे दिल में डर था, और जब भी ये डर बढ़ता था, जब भी ये डर बढ़ता था, कहीं ना कहीं से, कोई ना कोई शक्ती, मेरी मदद कर देती, एक दिन, मैं सेह नहीं पा रहा था, एक छोटी सी लड़की आती है, मुझे चिठ्थी दे देती, मैंने चिठ्थी खोली, आठ साल की थी उसमें लिखा था, उसने मेरे पैर में चोट देखी, और उसने अपनी शक्ती मुझे दे, सिर्फ उसने नहीं, लाको लोग में, और शुरुआत में, जब मैं चल रहा था, कोई किसान आता था, कोई किसान आता था, मैं एक दम उसको, पहले उसको अपनी बात बताता, कि आपको ये करना चाहिए, आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए, मगर इतने लोग आए, हजारों लोग आए, कि थोड़ी देर में मैं बोल नहीं पाया, मैं, जो मेरे दिल में, बोलने का डिजायर था, वो बंद हो गया, बोली नहीं पाया, क्योंकि इतने लोगों दे बोलना था, और एक, सनाटा साचा गया, भीड की आवाज थी, भारत जोडो, भारत जोडो, भारत जोडो, और जो मेरे से बात करता था, उसकी आवाज में सुनता गया, हर रोज, सुबह छे बजे से, राच साथ आथ बजे तक, आम आदमी, गरीब, अमीर, बिजनसमेन, किसान, मजदूर, सब की आवाज, आ रहूं, आ रहूं, आ रहूं, आप, आप कल से रुके, अब थोड़ा और रुक लाओ, पाज़दर मिन रुक जाओ, तो, ये चलता गया, मैं, बात सुनता गया, और फिर, मेरे पास एक किसान आया, और किसान ने हाथ में, रुई पकड़ी हुई थी, और उसने मुझे कहा, उसने कहा, उसने मुझे कहा, मेरे आप में देख कर, उसने मुझे अपना, वो रुई, रुई का बंडल दिया, और उसने कहा, राहुल जी, ये ही बचा है मेरे खेट का, मेरे खेट का, ये ही बचा है, और कुछ बचा नहीं है, मैंने उससे जो, मैं नॉर्मली सवाल पूछता था, भाईया आपको भीमा का पैसा मिला, वो पूछा, भीमा का पैसा मिला, वो पूछा, और किसान ने मेरा हाथ पक्रा, किसान मुझे कहता है, कि नहीं राहुल जी, मुझे बीमा का पैसा नहीं मिला, हिंदुस्तान के, बड़े उद्योग पतियों ने, वो मुझसे छीन लिया, मगर इस बार, बड़ी अजीब सी चीज हुई, जब मैंने किसान को देखा, और वो मुझसे बोल रहा था, तो जो उसके दिल में दर्द था, वो मेरे दिल में आया, जो उसके आँखों में शरम थी, जब वो अपनी बीबी से बात करता था, वो शरम मेरे आँखों में आई, जब जब उसकी जो भूख थी, वो मुझे समझाई, और उसके बाद यात्रा बिलकुल बदल गई, मुझे भीड के आवाज नहीं सुनाई देती थी, मुझे सिर्फ उस व्यक्ति के आवाज सुनाई देती थी, जो मेरे साथ बात कर रहा था, उसका दर्द, उसकी चोट, उसका दुख, मेरा दुख, मेरी चोट, मेरा दर्द बन जिया। बाई और बेनों, लोग कहते हैं, लोग कहते हैं कि ये, देश है, कोई कहता है, ये अलग-अलग भाशाएं हैं, कोई कहता है, ये जमीन है, मिट्टी है, कोई कहता है, ये धर्म है, ये सोना है, ये चांदी है, मगर भाईों और बेनों सच्चाई है, कि ये देश, एक आवाज है, ये देश शिरफ एक आवाज है ये देश इस देश की लोगों की आवाज है इस देश के लोगों का दर्द है दुख है, गटिनाया है और अगर हमें इस आवाज को सुनना है तो हमारे दिल में जो अहमकार है हमारे जो डिजायर्स है हमारे जो सपने हैं उनको हमें परे करना पड़ेगा जब हम अपने सपनों को परे करते हैं तब हमें हिंदुस्तान की आवाज सुनाई देती है तब तक हिंदुस्तान की आवाज हमें नहीं सुनाई देती है अब आप कहोगे ये बात मैंने नॉन कॉंफिडेंस मोशन में क्यो मतलब है कि भारत एक अवाज है भारत लोगों का डुख है भारत लोगों का कश्ट है मुश्किले हैं क्योंकि भाई और बेहनों पूरा सूसे समें जबाद मिलेगा तेर आफमें मत रो प्रform अफनerin हमें मत रोकेगा तो हमें को मत रोकेगा तो अब सब देख रहे हैं सब सुन रहे हैं आप हमको फिर बस रोकेगा तो स्पीकर सर भारत एक आवाज है भारत इस देश के सब लोगों की आवाज है और अगर हम उस वाज को सुनना चाहते हैं हमें आहंकार को नफरत को मिटाना पड़े को स्पीकर सर कुछी दिन पहले मैं मनिपूर गया हमारे प्रद्रान मंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्यूंकि उनके लिए मनिपूर हिंदुस्तान नहीं है मैंने मैंने मनिपूर शब्द प्रयोग किया मगर आज की सच्चाई ये है कि मनिपूर नहीं बचा है मनिपूर को आपने दो भाग में कर दिया है मनिपूर को आपने बाट दिया है तोड़ दिया है मैं मनिपूर में रिलीफ कैंप में गया रिलीफ कैंप में आज आ रहा हूँ मनिपूर में रिलीफ कैंप में मैंने महिलाओं से बात थी और रहा हुआ है कि गाँ पर दिलीफ कैंप में छुपिए लगाँ इसकते नहीं दिलीफ कर देखेंगे और बनेपुर के कैम्प्स में मैंने महिलाओं से बात की बच्चों से बात की जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने आज तक नहीं किया एक महिला मुझे कहती है मैंने उनसे पूछा बेहन क्या हुआ आपके साथ सब्सक्राइब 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 तो पुरा देश ख़ड़ा होगा आपके ख़ड़ा होगा मैं मैं बहुत साही महिलाओं से बात किया मगर मैं आपको दो धारन देना चाहता हूँ एक महिला मुझे कहती है मैंने क्या मैंने कहा क्या हुआ तुम्हारे साथ कहती है मेरा चोटा सा बेटा एक ही बच्चा था मेरा एक ही बच्चा था मेरा मेरे सामने मेरे आँखों के सामने उसको गोली मारी है मैं पूरी रात आप सोचिए आप अपने बेटे के बारे में बेटों के बारे में सोचिए मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही जूट नहीं जूट आप drives के सा मैं नहीं बोलता हूँ मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही और फिर मुझे डर लगा मुझे डर लगा मैंने अपना घर छोड़ दिया जो भी मेरे पास था वो मैंने छोड़ दिया मैंने उनसे पूछा कुछ तो लाई होगी कहती है नहीं सिर्फ मेरे जो कपड़े हैं ये मेरे पास हैं और फिर इदर उदर ढूंटती है और एक फोटो निकालती है और मुझे कहती है ये ही मेरे पास अब बची है एक और एक और उधारन एक और उधारन दूसरे कैम्प में मैं एक महला मेरे सामने आती है मैं उससे पूछता हूँ तुम्हारे साथ क्या हुआ ? जैसे ही मैंने उससे ये सवाल पूचा, जैसे ही मैंने उससे सवाल पूचा, तुम्हारे साथ क्या हुआ, वैसे ही, एक सेकंड में वो कापने लगी, उसने अपने दिमाग में वो द्रिश्टे देखा, और वो बेहोश हो गए, मेरे सामने कापती हुई बेहोश हो गए, तो ये मैंने आपको सिरफ दो धारन दिया हैं, स्पीकर सर, इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हतिया की है, मनिपूर को नहीं, हिंदुस्तान की हतिया की है, इनकी राजनेती ने, मनिपूर को नहीं, हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है, हिंदुस्तान को कतल किया है, हिंदुस्तान का मौडर किया है, कामरा इन आपिस हो याद अरे जो भाग किये हैं जाब करेंजी जाब करेंजी जाब करेंजी कि मानने समी सधी शिदुद दुकाऊंगा शांग ती रहें फ्लीज फ्लीज मने अप्लोर किया बोले किश किया पाज़े हुआ पानी पी रहा है बाई पूर को देबटो सर राहूर गाल्दी ने आज जो बातें कहीं वे इस सवाल पूर जाता हूँ सर राहूर गाल्दी का कॉंडर्स पार्टी साथ जाथ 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 जादा इस धेर को शासन किया है नौर्टी सक इस जोड़ से कमकिया है आज जोघी स्काथ जाथ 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 कॉंगर्स पार्टी श्कार्टी से जाथ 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 जोड़ से जाथ जाथ जोड़ने पहसा ही है? भौट कोई द proportional की हुग होग था तरप्रिए ध्या पे लिए और फिलीजेज नागके इरे ट को हैंडीज़ दिलम्त आहाङ हैं अचार्व भाओ कि ट्रिंख कि आरते दिक पारो दिखा लसी हान श्रा दातश हंए सब माइच घ्राइट वर्दकत i.e. भालु जी प्लीज बालु जी प्लीज एक बिट प्लीज बिटीए मानियय सद श्विगान जिस तरीके का वहार आप टेबिल परातर कर रहे हैं जलत तरीका है तो कहा है, ऐसे सदन नी चलेगा, और भाइक के बात कही है, जलत तरीका ये, नो, ऐसे सदन चलने वाला निये है, जो माने सदेशन टेबिल पाया है, उनके खिलाब कारवाई होगी, प्लेज, बैठी है, बैठी है, बैठी है, आप भी बैठी है, आप भी बैठी है, माने मंत्री जी, भारत, माने मंत्री जी, प्लीज बैठी है, भारत, माता, प्लीज बैठी है, प्लीज बैठी है, मैं बहुत शांती से सुन रहा हूँ, इसका तरीका ये नहीं है, उचितों कि आप टेबिल पर जैसे मैंने जैसे मैंने बाशन के शुरुआत में बोला भारत एक आवाज है भारत हमारी जनता की आवाज है दिल की आवाज है उस आवाज की हतिया आपने मनिपूर में की इसका मतलब भारत माता की हतिया आपने मनिपूर में की भारत माता को आपने मनिपूर के लोगों के मारा आपने मनिपूर के लोगों को मार कर भारत की हत्या की है आप देश द्रोही हो आप देश भग नहीं हो आप देश प्रेमी नहीं हो आप देश द्रोही हो आपने देश की हत्या मनिपूर में की प्लीच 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 मनिमपूर में, मनिमपूर के लोगों के दिल में लेज एक मीट बेटीए आप, एक मीट बेटीए रहने तो आप बेटीए , बेटीए आप प्लीज बैटिये, प्लीज आप बोल लें फिर आप भारत माता के रखवाले नहीं हो, आप भारत माता के हधियारे हो प्लीज माने सुभेव प्लीज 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 देखिये माँने सदाश्चिकन, भारत मा हमारी मा है, हमें साधन में बोलते समय सहीम वरतना ची मैं मनिपूर में अपनी मा की हद्या की बात कर रहा हूँ मैं आदर से बोल रहा हूँ आपने मेरी मा की हद्या की मनिपूर में एक मेरी मा यहां बेटी है दूसरी मा को आपने मनिपूर में मारा है और हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे तब तक आप मेरी मा की हदिया कर रहे हो हिंदुस्तान की सेना मनिपूर में एक दिन में शांती ला सकती है हिंदुस्तान की सेना का आप प्रयोग निकर रहे हो क्योंकि आप हिंदुस्तान को मनिपूर में मारना चाते हो तो अगर नरेंडर मोधी जी अगर हिंदुस्तान के दिल की आवाज नहीं सुनते है तो किसकी आवाज सुनते है दो लोगों की दो लोगों की आवाज सुनते है किसकी आवाज सुनते है इसकी आवाज सुनते है और किसलिए सुनते है नो एक गलत तरीका माने सुनते है माने सदेश आपका गलत तरीका है आप सीनियर सदेश आप इस तरीके का अब रावन दो लोगों की सुनता था रावन दो लोगों की सुनता था मेगनाद और कुम्बकरद वैसे ही नरेंद्र मोदी दो लोगों की सुनते हैं अमिद्शा और अधानि भाई और बेदो लंका को लंका को हनुमान ने नहीं चलाया था लंका को रावन के अहंकार ने चलाया था ब्लीज मानिज सदाश आप सही हैं मिक बोले आप यह सदन है आप तरीके से बोले आने रावन को नहीं बारा रावन के अहंकार में रावन को मारा का आप पूरे देश में केरोसीन भेक रहे हो अब भर्यान में कर रहे हो तो ए छो आप सदन में किस तरीके का बोल रहा चाहते हैं यह सदन माने सदेशे चंसद है जो जो आप सदेशे चाहिए ऐसी आप सुझेशे चाहिए झाल झाल